बताया कि बहुत सारे लोग परेशान हैं तो उन्होंने कहा कि विजिलेंस ब्यूरो के साथ जो डिस्कशन है वो हो गई है, पब्लिक सर्विस कमीशन के साथ भी डिस्कशन हो गई है। जो राज्य सरकार की तरफ से फॉर्मूला कन्वे किया गया है पब्लिक सर्विस कमीशन को, को भी और विजिलेंस ब्यूरो को भी, वो उन्होंने शेयर किया। पहले उन्होंने बताया कि पब्लिक सर्विस कमीशन फिलहाल जो भर्ती या भर्ती परीक्षा नहीं हुई है उनको पहले करेगा। दो हज़ार बावन पोस्टें वो हैं जो सितंबर 2022 में एडवर्टाइज हुई थी, पहले उनको भरेगा। 860 पोस्टें ऐसी हैं जो रिक्विजिशन चली गई थी पब्लिक सर्विस हमीरपुर कर्मचारी चयन आयोग को, लेकिन उनकी भर्तियाँ नहीं हो पाई थी, एडवर्टाइज नहीं हो पाई थी, वो भी पब्लिक सर्विस कमीशन पहले करेगा। और उसके बाद बारी आएगी फिर जो विजिलेंस, जो जिनकी रिटर्न टेस्ट हो चुके हैं और आयोग भंग हो गया है, उनके मामले में चीफ सेक्रेटरी का कहना था कि प्रेजेंटली तीन तरह के सिनेरियो हमारे सामने हैं। पहला सिनेरियो ऐसा है जिसमें रिटर्न टेस्ट हो गया, रिजल्ट भी निकल गया, ज्वाइन भी कर लिया, उसके बाद पेपर लीक मिला है, जैसे कि अभी ट्रैफिक इंस्पेक्टर के मामले में हुआ है। दूसरी सिनेरियो ये है जहाँ रिटर्न भी हो गया और जो भर्ती है वो रिजल्ट डिक्लेयर होने से पहले पेपर लीक में उलझ गई है। और तीसरा वो सिनेरियो है कि जो पोस्ट कोड अभी विजिलेंस जांच की दायरे में नहीं है, अभी तक उनमें कोई लीकेज नहीं मिला है। ये तीन तरह के सिनेरियो हैं। मुख्य सचिव का कहना था कि सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो जांच एजेंसी है उसका सेटिस्फाई होना जरूरी है और उसका राज्य सरकार को रिपोर्ट देना जरूरी है कि इस पोस्ट कोड में ज्यादा रैकेट नहीं है पेपर लीक का। तो उनका कहना था कि जिस इंक्वायरी में रैकेट मिलेगा पेपर लीक का उसको सरकार रद्द करने की सोचेगी, जिसमें सीमित लीकेज होगा दो तीन कैंडिडेट वाला या फिर बहुत लिमिटेड का, उसमें यह पॉसिबल है कि उसको रिजल्ट निकाल दिया जाए, और जिनमें बिल्कुल भी कुछ नहीं निकलेगा उनका भी रिजल्ट घोषित हो जाएगा, लेकिन डिपेंड करेगा विजिलेंस ब्यूरो की रिपोर्ट पर और उनकी अपनी सेटिस्फैक्शन पर। उसकी वजह यह है कि जितनी एफआईआर अभी तक हुई हैं उन एफआईआर में चार्जशीट दायर नहीं हुई है पहली एफआईआर के सिवा। तो जब चार्जशीट दायर होनी है उस चार्जशीट की अवधि में इंक्वायरी के दौरान अगर वो इंक्वायरी का दायरा और बढ़ गया तो कुछ और पोस्ट कोड उसके दायरे में आ जाएंगे। विजिलेंस ब्यूरो ने यह भी कहा है कि अभी उनको लग रहा है कि 18-19 जो पोस्ट कोड हैं 20 तक ये मामला जा सकता है पेपर लीकेज में, बाकी जो हैं वो अभी तक कोई ऐसा लग नहीं रहा कि उसमें होंगे। तो
की महिलाओं को ही जो है वो पंद्रह सौ राज्य सरकार पहले चरण में देने वाली है। एक बड़ी अपडेट हमारे पास है जी। इसी में एक और अपडेट जो आपको बता दें हम, जो ये पंद्रह सौ रुपए है, ये अल्पसंख्यक वित्त एवं विकास निगम के ज़रिए जारी किए जाएँगे। ये पैसे अल्पसंख्यक वित्त एवं विकास निगम के माध्यम से दिए जाएँगे महिलाओं को। जिन महिलाओं को पहले ही जो सामाजिक सुरक्षा पेंशन है वो दी जा रही है, उन्हीं महिलाओं को जो है वो ये बढ़ा करके दिए जाएँगे पंद्रह सौ रुपए और एक हजार पचास और ग्यारह सौ रुपए, जिन ग्यारह सौ पचास रुपए जिन महिलाओं को मिल रहे हैं। अधिकतर महिलाएं वो है जो कह सकते हैं आप साठ वर्ष से अधिक आयु की है, अठारह से जो उनसठ अट्ठावन वर्ष की आयु की जो महिलाएं हैं उनको फिलहाल अभी इंतजार करना पड़ सकता है। लेकिन जो महिलाएं विधवा है, एकल नारियां हैं, उनको भी इसमें जो है वो मर्ज जो है वो जोड़ा जाएगा। लेकिन अधिकतर महिलाएं मैक्सिमम जो है वो साठ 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 वर्ष से अधिक आयु की महिलाएं होंगी।
हमारे बार बार ये पूछ रहे थे कि ओल्ड पेंशन का भी पता करें कि वो फाइल कहाँ है, क्या हो रहा है उसमें।
दरअसल इससे पहले लॉ में गई थी वेटिंग के लिए और हमने आज जब पता किया तो लॉ में वो इंग्लिश वाली वेटिंग कंप्लीट हो गई है, उसके बाद ट्रांसलेशन में फ़ाइल है क्योंकि हिंदी में भी बनना है उसी रूल्स को और उसके बाद उसने वापस आना है। जीपीएफ रूल्स और पेंशन रूल्स दोनों हैं। हालाँकि दो पैरे का ही ये पेंशन रूल्स हैं जो आज जो अभी गए हैं लॉ में। और इंटरेस्टिंग ये है कि एसओपी लॉ में नहीं है, वो एसओपी फाइनेंस की अपनी है और वो सिर्फ एक दिशा निर्देश होंगे डीडीओ के लिए, एम्प्लॉयज़ के लिए और जो जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी हैं उनके लिए कि कैसे लागू करनी है। जहाँ तक बात ड्राफ्ट की है, अभी तक सोर्सेज के मुताबिक जो सिचुएशन है उसमें यही है कि 2003 से जब एनपीएस लागू हुआ था तब से लेकर अब की डेट तक जितने एनपीएस में कर्मचारी हैं उनको अगर ओल्ड पेंशन चाहिए तो उनको विकल्प देना पड़ेगा पहले, फिर जिनको चाहिए उनको अपना मनी सरेंडर करना पड़ेगा, फिर उनको ओल्ड पेंशन मिल जाएगी। लेकिन एक अप्रैल के बाद ना तो कंट्रीब्यूशन कटेगा, अभी वाले में कट गया है मार्च की सैलरी का, और एक अप्रैल के बाद नहीं कटेगा, और एक अप्रैल के बाद जो भी भर्ती होगा वो ओल्ड पेंशन में ही होगा, और एक अप्रैल से पहले जो रिटायर हुआ वो एनपीएस में ही होगा। तो इस तरह की व्यवस्था है। लेकिन एक पुरानी शर्त जिसका इंतजार सबको है कि अगर इन रूल्स को नोटिफ जो नए सिरे से अमेंड करते हैं पेंशन रूल्स को, सीसीएस पेंशन रूल्स को, तो उनमें जो 10 साल की मिनिमम शर्त है ओल्ड पेंशन की एलिजिबिलिटी के लिए, उसका क्या किया जा रहा है। तो वो 10 साल, 10 साल की जो शर्त है वो ऐसे ही बरकरार रहेगी, उसको नहीं छेड़ रहे हैं, ना हटा रहे हैं, ना चेंज कर रहे हैं। यानी कि एनपीएस के बाद 10 साल मिनिमम चाहिए ओल्ड पेंशन में, तब जाके ओल्ड पेंशन के हकदार कर्मचारी होंगे, वो भी प्रोरेटा पर, और फुल पेंशन के लिए उससे ज़्यादा की अवधि चाहिए। तो ये पुरानी शर्त ओल्ड पेंशन में।
कर्मचारी जिनको दो वर्ष जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड प्रदेश में है, दो वर्ष के बाद कर्मचारी रेगुलर होते हैं, जितनी भर्तियाँ प्रदेश के अंदर होती है, सीधी भर्तियाँ, जैसे ही जो है वो सीएम वापसी लौटेंगे कल, हो सकता है इसी, इसकी जो फ़ाइल है उसको सीएम अप्रूवल दे दें। तो कार्मिक विभाग ने उनतीस तारीख को फ़ाइल भेजी थी। आपको बता दें, जितने भी कॉन्ट्रैक्चुअल कॉन्ट्रैक्चुअल कर्मचारी है, जो कट ऑफ़ डेट है, दो डेट है कट ऑफ़ थर्टी मार्च और तीस सितंबर, ये दो दो दिन है, इसमें कर्मचारियों को जो है वो जो रेगुलर हो, होते हैं कर्मचारी, उनकी लिस्ट आ जाती है। तो अभी फ़िलहाल सीएम के सिग्नेचर का इंतज़ार है। तो अच्छी खबर यह है कि दो वर्ष वाले जो कर्मचारी कॉन्ट्रैक्ट का पीरियड पूरा कर चुके हैं वो रेगुलर होंगे, इसकी अधिसूचना बहुत जल्दी होगी।
जहाँ तक ड्राफ्ट्समैन की भर्ती की बात है तो प्रश्नकाल के दौरान बहुत सारे मसले आज विधानसभा में उठे थे और उसमें एक मामला जो है वो जल शक्ति विभाग की भर्तियों को लेकर भी था। अब इस पूरे मामले में दरअसल ये है कि जल शक्ति विभाग में ड्राफ्ट्समैन के पद बहुत कम हैं और जब पद कम है तो आपको पता है फिर उसके बाद चीज़ें किस तरह से लेनी हैं वो एक देखने की ज़रूरत रहती है। लेकिन इसमें तीन ही ड्राफ्ट्समैन हैं जल शक्ति विभाग में। विपक्ष ने पूछा कि फिर काम कैसे चल रहा है, तो डिप्टी सीएम ने कहा कि ड्राफ्ट्समैन के पद भरने के लिए जल्दी प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, लेकिन पहले भर्ती और पदोन्नति नियम जो है उनको बदला जा रहा है। जब इनको बदल देंगे तो उसके बाद ही इस पूरे मामले में आगे जो है वो सरकार बढ़ पाएगी।